बसकार दोस्तों आप देख रहे हैं चोहन वीडियो और आज की वीडियो में हम बात करेंगे दिसमबर 2022 के एक्जामिनेशन की दो कॉमन प्रोबलम के बारे में जिसके उपर ना सरिफ इस एक्जामिनेशन में वलकि हर एक्जामिनेशन में बात होती है और ये समस्या का सामना लगबख हर इस्ट्रेंट को सामना करना पड़ता है तो आज की वीडियो काफी important होने वाली है आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखे और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए तो वीडियो की अब को सब्सक्राइब और अबसे पहले हैं जब आपका चैनल की पड़ते हैं आपको जानते किशूर नहीं होता है आपको कोई जणते की है God so ट्रैविल तो नहीं करना है, आप morning shift का exam दीजिए, एक घंटा वहीं दिजार कीजिए, और फिर evening shift जो है, उसका भी exam देजिए, एक इस तरीके से आप कर सकते हैं, दूसरा case लेकिन वो होता है, जब आपके एक ही shift में exam पढ़ जा, यानि कि morning shift में ही दोनों exam है, या evening shift में ही exam है, अगर ऐसा होता है, इस case में आपको एक exam को leave करना पड़ता है, एक आप एक exam को इस case में leave कर सकते हैं, और जो भी आपको लगे कि इन में से एक exam उसे देना चाहिए, उस exam को आप दीजिए, और बाकी जो बचा हुआ exam होगा, उसको 6 महीने बाद जो आपका June session का exam होगा, June June 2023 का session का exam होगा, उसमें आप इसको दे पाएंगे, आप इसमें एक काम और कर सकते हैं, कि आप इगनु को इसमें mail कर सकते है, date sheet at the rate ignu.ac.in, जो कि date sheet में point number 5 है, उसमें अच्छी तरीके से इसको explain किया गया है, date sheet के point number 5 में, कि date sheet at the rate ignu.ac.in पर आप mail कर सकते हैं, अगर आपक कर सकते हैं, उसरे topic के ओपर बात करें तो वो है, assignment और theory exam आप हिंदी में लिख सकते हैं, तो उसके लिए क्या करना होगा, इसके ओपर मैंने एक वीडियो पहले भी variety जिसमें आपको बताया था कि theory exam जो होते हैं, वो आप हिंदी में लिख सकते हैं, आप simply क्या कीजिए कि previous year question question paper जो है, उसको download कर लीजें, जिस भी subject का आप exam देना चाहते हैं, और आपका जो previous year question paper है, यानिकि जो इगरू का question paper है, वो जिस भी भासा में लिखा गया होता है, उस भासा में आप उसका जवाब दे सकते हैं, अगर कोई question paper है, जो हिंदी और English दोनों में लिखा गया, मान answer seat जो आएगी आपकी, उसमें medium जो है, वो हिंदी लिख देना आप, और स्वातुर उसका answer आप हिंदी में भी लिख सकते हैं, ये लेकिन language course के ओपर apply नहीं होता, आप जानते हैं, अगर English का language का exam है, तो उसके सारे question English में ही लिखे हुए आएंगे, तो आपको फिर उसका English मे आपको उसका जवाब देना होगा, तो ये बात आपको ज्यान में रखने वाली है, तो आप हिंदी में आप कोई भी question paper होता है, तो उसके answer लिख सकते हैं, तिरिफ सर्थ यही है कि उसका question paper हो, उसमें भी हिंदी भासा में उसके सवाल लिखे गए हो, ठीक, उसके बाद assignment में ये भी आप अगर आपने even English को choose किया हुआ है, आपने medium जब आपने admission कर वाया था, उसमें English चूज किया था, फिर भी आप अपने assignment जो हिंदी में लिख सकते हैं, इसमें भी वही चीज है कि आपका जो assignment होगा उसका बस वो हिंदी भासा में भी हो, अगर वो हिंदी भासा में है, तो इसका मतलब ये है कि आप उसको हिंदी भासा में उसके answers को भी लिख सकते हैं, उसमें कोई भी समस्या नहीं होगी, कोई भी दिक्कत नहीं होगी, ये जरूर धियान में रखिये कि अगर आप अपना assignment हिंदी में लिख रहे हैं, तो उसके साथ जो question paper attach करेंगे, वो भ अगर हिंदी भासा में आपने assignment लिख रहे हैं, तो उसके साथ question paper भी हिंदी भासा वाला ही आपको लगाना होगा, तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, और फिर आप अपने assignments को और theory ग्जाम को हिंदी में लिख सकते हैं, ये लेकिन जो rule है, उन language paper पर apply नहीं होता, आपकी सब पर apply होता है, तो आज की वीडियो में इतना ही वीडियो आपको बसंदा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए,